नमस्कार, Shiksha Shree के डेली static GK class में आप सभी का स्वागत है। पिछले क्लास में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। How many members of the Rajya Sabha can a president nominate in India? Options थे इसके दो, दस, बारह या फिर छः। सही उत्तर होगा बारह। राष्ट्रपति जो भारत के हैं वो राज्यसभा के बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं, नॉमिनेट कर सकते हैं। और राज्यसभा में दो सौ पचास, टू फिफ्टी से अधिक सदस्य नहीं होने चाहिए। राज्य और केंद्र शासित प्रदेश से कितने सदस्य होते हैं? तो दो सौ अड़तीस। और राष्ट्रपति के द्वारा बारह जो सदस्य होते हैं मनोनीत, वो मिलकर दो सौ पचास होते हैं। राज्यसभा के बारे में कुछ जान लेते हैं जिससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं एग्जाम्स में। तो राज्यसभा एक स्थायी निकाय है और ये विघटन के अधीन नहीं है। हर तीसरे वर्ष एक तिहाई सदस्य इसके सेवानिवृत्त होते हैं और उनकी जगह नए चुने गए सदस्यों को नियुक्त किया जाता है। जो प्रत्येक सदस्य होते हैं वह छः वर्ष की अवधि के लिए चुने जाते हैं। और सबसे मेन क्या है कि जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होते हैं और जो सदन होता है वो अपने सदस्यों में से एक उपाध्यक्ष का चुनाव भी करता है। इसके अलावा राज्यसभा में वाइस चेयरमैन का भी एक पैनल होता है। और लास्ट में एक और इम्पोर्टेंट जो फैक्ट है जो आप सभी को जानना बहुत ही ज़रूरी है, वो ये है कि जो वरिष्ठतम मंत्री होते हैं जो कि राज्यसभा के सदस्य होते हैं उनको प्रधानमंत्री द्वारा सदन का नेता नियुक्त किया जाता है। ये सब कुछ पॉइंट्स थे जो कि आप सभी को पता होना चाहिए जिससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग उसे आसानी से कर पाएंगे। अब चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। पहला प्रश्न है, ऋग्वेद में कुल कितने अध्याय हैं? How many chapters are there in the Rigveda? Options हैं छः, आठ, दस या फिर बारह। सही उत्तर होगा इसका दस। ऋग्वेदा में कुल दस अध्याय हैं।
और ये ऋग्वेदा सबसे पुराना ज्ञात वैदिक संस्कृत पाठ है और जो इसकी प्रारंभिक परतें हैं वो किसी भी इंडो यूरोपीय भाषा में सबसे पुराने मौजूदा ग्रंथों में से एक है। इसके दस अध्याय हैं और छंद कितने हैं तो दस हज़ार पाँच सौ बावन मंत्राज। और ये किस पीरियड की है ऋग्वेदा? तो पंद्रह सौ से बारह सौ बीसी। ये सारे कुछ पॉइंट्स आपको पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, लैंप की बत्ती में तेल किस कारण से ऊपर उठता है? What causes the oil in the lamp light to rise? Options हैं दाब अंतर यानी कि प्रेशर डिफरेंस, सेकंड ऑप्शन है कोशिकीय घटना यानी कि सेलुलर इवेंट, तीसरा ऑप्शन है तेल की कम सयानता यानी कि लो विस्कोसिटी ऑफ ऑयल, या फिर कार्बोक्सिलिक ग्रुप्स इन ऑयल। सही उत्तर होगा इसका सेलुलर इवेंट, कोशिकीय घटना। इसके कारण से लैंप की बत्ती में जो तेल होता है वो ऊपर की ओर उठता है। थोड़ा और डिटेल में जानते हैं इसको। तेल जो होता है लैंप में वो ऊपर की ओर कैपिलरी एक्शन की वजह से जाता है। याद रखिएगा कैपिलरी एक्शन। और ये इसका इफ़ेक्ट इसलिए होता है क्योंकि लिक्विड का सरफेस टेंशन की वजह से होता है। ये प्रभाव तरल पदार्थों की सतह तनाव के कारण होता है यानी कि सरफेस टेंशन की वजह से होता है। जो बाती होता है लैंप में वो कैपिलरी ट्यूब की तरह काम करता है और इसी की वजह से तेल ऊपर की ओर उठता है। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के संविधान कब लागू किया गया था? When was the constitution of Jammu and Kashmir implemented? यहाँ पर में होगा। ऑप्शंस हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ बावन, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन या फिर छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर। सही उत्तर होगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन। ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टी सेवन को जम्मू कश्मीर में संविधान लागू किया गया था। और जम्मू कश्मीर उन्नीस सौ चौवन में यहाँ पर प्रेसिडेंशियल ऑर्डर लागू किया गया था, जिससे ये भारत का एक राज्य बना था। चौदह मई उन्नीस सौ चौवन को ये एक भारत का राज्य बना था।
और भारत सरकार ने 2019 में 2019 में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू और कश्मीर को जो विशेष दर्जा दिया गया था उसको निरस्त कर दिया। और उसके बाद भारत की संसद ने जम्मू और कश्मीर का पुनर्गठन अधिनियम पारित किया, जिसमें ऐसे प्रावधान शामिल थे जिन्होंने राज्य को भंग कर दिया और इसको दो केंद्र शासित प्रदेशों में पुनर्गठित कर दिया। एक पश्चिम में जम्मू और कश्मीर और पूर्व में लद्दाख, ये दो केंद्र शासित बन गया। और ये केंद्र शासित प्रदेश यानी कि जम्मू और कश्मीर और लद्दाख कब से प्रभावी हुआ ये भी पूछा जा सकता है। तो 31 अक्टूबर 2019, 31 अक्टूबर 2019 से ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश बन गए। लेफ्टिनेंट गवर्नर पूछ सकता है, तो lieutenant governor Jammu and Kashmir के कौन है? मनोज सिन्हा जी हैं। ये हम आपको कितने बार बता चुके हैं। और उसी तरीके से लद्दाख के कौन है? तो लद्दाख के हैं राधा कृष्ण माथुर जी। ये याद रखिएगा, राधा कृष्ण माथुर जी लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं और जम्मू कश्मीर के मनोज सिन्हा जी हैं। कैपिटल क्या है लद्दाख का? लेह, जो कि कारगिल में है। और जम्मू कश्मीर का कैपिटल राजधानी पूछेगा तो श्रीनगर, जो कि मई से अक्टूबर श्रीनगर होता है और जम्मू में नवंबर से अप्रैल तक। अगला क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? In which year was the Swaraj party founded? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है ये। ऑप्शंस है वर्ष 1919 में, वर्ष 1920 में, वर्ष 1922 में या फिर वर्ष 1923 में। सही उत्तर होगा वर्ष 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी। और ये क्यों की गई थी स्वराज पार्टी? तो ये 1921 में जो महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन यानी कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को बंद कर दिए जाने के कारण की गई थी। किसने की थी 1923 में इसकी स्थापना? तो चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, ये कुछ नेता थे जो कि कांग्रेस के खिलाफ स्वराज पार्टी नाम के दल की स्थापना की थी। और इनके अध्यक्ष कौन था स्वराज पार्टी के? तो चितरंजन दास को अध्यक्ष बनाया गया था।
और मोतीलाल नेहरू उनके सचिव बने थे। और स्वराज पार्टी का पहला अधिवेशन कहाँ पर हुआ था, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इलाहाबाद में हुआ था, जो कि अभी प्रयागराज नाम से जाना जाता है। और इसी अधिवेशन में इसका संविधान और कार्यक्रम निर्धारित हुआ था। तो ये सब कुछ पॉइंट्स आप सभी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? Which Mughal emperor was called Zinda Pir? Options हैं अकबर, औरंगजेब, शाहजहां या फिर जहांगीर। सही उत्तर होगा औरंगजेब। औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। और इसका पूरा नाम क्या था? अबुल मुजफ्फर मउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब। और इसको आलमगीर से भी जाना जाता था औरंगजेब को। ये भारत पर राज्य करने वाला छठा मुगल शासक था। और इसने शासन कब से कब तक की थी? तो सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात तक इसने शासन की थी। औरंगजेब ने भारतीय उपमहाद्वीप पर आधी सदी से भी ज़्यादा समय तक राज्य किया था। ये अकबर के बाद सबसे ज़्यादा समय तक शासन करने वाला मुगल शासक था। इसने अपने जीवन काल में ही दक्षिण भारत में मुगल साम्राज्य का विस्तार करने का पूरा प्रयास किया था, लेकिन इसकी मृत्यु के पश्चात मुगल साम्राज्य धीरे धीरे सिकुड़ने लगा था। और क्या क्वेश्चन बन सकता है कि इसका समाधि कहाँ पर है? तो जो इसका टॉम्ब ऑफ औरंगजेब है औरंगाबाद, जो कि महाराष्ट्र में है, वहीं पर है। शाहजहाँ इसके फादर थे और मदर मुमताज महल। रिलीजन पूछेगा औरंगजेब का तो सुन्नी इस्लाम था ये। अगला क्वेश्चन है, पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? Parshvanath twenty third Tirthankara of Jainism was born in which state of India? Options है आंध्र प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश या फिर तेलंगाना। सही उत्तर होगा इसका उत्तर प्रदेश। पार्श्वनाथ जो कि तेईसवें तीर्थंकर थे जैनिज्म का, उनका जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ था। और उत्तर प्रदेश में कहाँ पर? तो वाराणसी में, बनारस में।
महावीर, ऋषभनाथ और नेमिनाथ के साथ पार्श्वनाथ चार तीर्थंकरों में से एक हैं जो जैनियों के बीच में सबसे ज़्यादा भक्ति को आकर्षित करते हैं और जैन धर्म के 24 तीर्थंकर थे। पहले तीर्थंकर कौन थे? तो लॉर्ड ऋषभनाथ थे। और ये पार्श्वनाथ कौन से हैं? तो तेईसवें क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। Parshvanath eight to seventh BC तक थे। और जो चौबीसवें तीर्थंकरा थे उनका नाम क्या था? तो महावीर। महावीर। ये सारे कुछ पॉइंट्स हैं जैन धर्म से रिलेटेड जो कि आपके क्वेश्चंस में पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग इसे कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है, Wattal tribe is popularly known for which of the following dance form? Wattal जनजाति निम्न में से किस नृत्य के लिए लोकप्रिय है? ऑप्शंस हैं बिहू, धमाल, बारदो या फिर दुमहल। सही उत्तर होगा दुमहल। जो वट्टल ट्राइब है, जनजाति है, वो दुमहल नाम के नृत्य के लिए लोकप्रिय है और ये कश्मीर के वाटल जनजाति के पुरुषों द्वारा विशिष्ट अवसरों पर किए जाने वाला नृत्य है। जो कलाकार होते हैं वो लंबे रंगीन कपड़े पहनते हैं और लंबे शंक्वाकार कैप जो मोतियों और गोलों से जड़ी होती है वो पहनते हैं। अगला क्वेश्चन है, चोलों के समय ब्रह्मदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? Where is the Brihadeeswara temple built during the Chola period located? Options है महाबलीपुरम, मैसूर, तंजावुर या फिर कन्याकुमारी। सही उत्तर होगा तंजावुर। ये तमिलनाडु में है तंजावुर। जो ब्रह्मदेश्वर मंदिर है ये चोल राजा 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 चोल ने करवाया था और वास्तुकला की एक द्रविड़ शैली थी जो द्रविडियन है, उसी में से द्रविडियन शैली है ये, और ये तंजावुर में स्थित है। इस मंदिर में मुख्य देवता कौन है? तो भगवान शिव हैं, ये याद रखिएगा। तमिलनाडु से क्या क्वेश्चन बन सकता है? तो राजधानी वहाँ की चेन्नई है। चीफ मिनिस्टर कौन है? इद्दपति के पलनीस्वामी है। और गवर्नर कौन है? तो बनवारी लाल पुरोहित जी हैं गवर्नर तमिलनाडु के।
अगला क्वेश्चन है, कलारी प्याटू किस राज्य का मार्शल आर्ट है? Kalaripayattu is the martial art of which state? Options है अरुणाचल प्रदेश, केरल, असम या फिर नागालैंड। सही उत्तर होगा केरल। ये केरल का मार्शल आर्ट है। इसकी उत्पत्ति दक्षिण भारत के केरल राज्य में हुई थी और ये एक शैली के रूप में हुई थी। इसकी उत्पत्ति केरल के उत्तरी मालाबार क्षेत्र में हुआ था। इसका जो कलारी शब्द है, ध्यान से सुनिएगा, कलारी शब्द इसकी पहली बार तमिल भाषा में संगम युग के दौरान सामने आया था, जिसमें युद्ध के मैदान और युद्ध के मैदान का वर्णन किया गया था। केरल का कैपिटल तिरुवनंतपुरम है। गवर्नर कौन है केरल के? तो आरिफ मोहम्मद खान है और यहाँ के चीफ मिनिस्टर पिनरई विजयन है। और आज का लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद आप सभी के लिए अभ्यास प्रश्न। अंतिम क्वेश्चन है, गुजरात में रानी की वाव एक मशहूर डैश है, क्या है ये बताना है। Rani ki Vav in Gujarat is famous of. Options है विश्वविद्यालय, फूलों की घाटी, बावड़ी यानी कि स्टेपवेल या फिर मंदिर। सही उत्तर होगा स्टेपवेल। रानी की वाव जो कि गुजरात में है वो स्टेपवेल के लिए फेमस है और ये गुजरात में पाटन शहर में स्थित है। याद रखिएगा, पाटन सरस्वती नदी के तट पर है ये। और इसको रानी भीम को राजा भीमदेव प्रथम द्वारा ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी में स्मारक के रूप में बनाया गया था। गुजरात, इससे क्या क्वेश्चन आएगा? राजधानी गांधीनगर, गवर्नर यहाँ के कौन है? तो आचार्य देवव्रत जी हैं और चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी जी हैं। अब चलते हैं आज के अभ्यास प्रश्न की तरफ। अभ्यास प्रश्न है, सिखों के नौवें गुरु कौन थे? Who was the ninth Sikh guru? Options हैं गुरु अर्जन देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर या फिर गुरु हरकिशन राय। आप इसका उत्तर Comment Section में दीजिएगा। इसका उत्तर हम आपको अगले क्लास में बताएंगे। और इस क्लास के पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आप अन्य सोशल साइट से भी जुड़ सकते हैं। आप लोग डेली बेसिस पर ब्लॉग से ज़रूर जुड़ें, वहाँ पर डेली इंग्लिश की क्लास को कराई जाती है, राइटिंग सेक्शन, और राइटिंग सेक्शन में आपको पैसेज स्टोरी फॉर्म में दिया जाता है, जो कि आपको प्रैक्टिस करना होता है।
अलग-अलग ग्रामर के टॉपिक के ऊपर। तो आप लोग बस वहाँ पर जुड़ें। उसका भी लिंक, ब्लॉग का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो आप लोग वहाँ पर जुड़ जाएं। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।